नमस्कार, Niti's Cooking में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी हेल्दी नाश्ते के लिए इंस्टेंट वेज रवा idli, जो सुबह सुबह की भागदौड़ में 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। ना आपको खमीर उठाने की ज़रूरत है, ना आपको सांभर की ज़रूरत है, ना दाल चावल भिगोने की ज़रूरत है। बस फटाफट से मिनटों में तैयार ये हेल्दी हेल्दी नाश्ता है। तो चलिए नया फ्लेवर टेस्ट कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए दो कप रवा या सूजी। आपके घर में जो भी हो, बारीक वाली सूजी हो, मोटी वाली सूजी हो, कोई सी भी सूजी आप इसके लिए काम में ले सकते हैं। दो कप का रवा से यहाँ पे पंद्रह idli बन करके तैयार हो जाएंगी। तो मैंने एक कप ले लिया है, अब एक और कप इसमें डाल देती हूँ। तो ये दो कप मैंने ले लिया है रवा। और इसके लिए हमें चाहिए एक कप दही। कोई सा भी दही ले सकते हैं, खट्टा हो, फ्रेश हो, कोई सा भी दही ले सकते हैं। एक चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ, आप नमक स्वाद अनुसार इसमें डाल सकते हैं। इसको हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे। दही की कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, तो इसलिए इसकी कंसिस्टेंसी ठीक करने के लिए हमें इसमें ऐड करना है पानी। तो जिस कप से आप दही लें उसी कप से पानी लीजिए। तो मैंने यहाँ पर आधा कप पानी डाला है। जिस कप से आप सूजी नाप रहे हैं उसी से दही नापिए और उसी से ही आप पानी नापिए। कोई भी एक चीज़ ले लीजिए, कप हो या बाउल हो, कोई भी चीज़ ले लीजिए घर में। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे ताकि लम्स वगैरह जो है सब ख़त्म हो जाएंगे दही के, और पूरा अच्छा सा मिक्सचर एक हमारा idli का तैयार हो जाएगा। देखिए मैंने इसमें आधा कप पानी ऐड किया था और ये बिल्कुल सफिशेंट है, इससे आपको ज़्यादा ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब बस क्या करना है, सूजी को थोड़ा सा फूलने देना है, रेस्ट करने देना है। तो इसको लगभग दस मिनट के लिए अब छोड़ दीजिए, तब तक हम कुछ और बना लेते हैं। तो देखिए इसके लिए मैं बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी चटनी। चार पाँच चम्मच फ्राइंग पैन में तेल डाल के वन फोर्थ टेबल स्पून मैंने इसमें डाला हींग, और अब डाल रही हूँ मैं वन फोर्थ कप चने की दाल, जो सबके घर में अवेलेबल होती है, जो हम घर में बनाते हैं दाल, ये वही दाल है। तो बस अब इसको हम लो मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि ये रोस्ट हो जाए, हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाएगा। उसके पहले हम इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट डालेंगे इसको चटपटा बनाने के लिए। सात आठ लगभग लहसुन की कलियां इसमें डाल दीजिए, थोड़ी सी करी लीव्स डाल दीजिए, और इसमें डाल दीजिए आप लगभग तीन से चार साबुत लाल मिर्चें, दो इंच अदरक का टुकड़ा। ये सभी चीज़ें इसमें डालने से इस टेस्टी चटनी का फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये चटनी आप ज़रूर बनाइएगा एक बार, मेरे कहने पर बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है। तो देखिए चने की दाल का कलर चेंज हो गया, इसको थोड़ा ठंडा करके और जो चटनी वाला जार होता है ना हमारे घर में, उसमें हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। और पहले एक बार मैं इसमें डाल देती हूँ नमक स्वाद अनुसार, और ढक्कन लगा के ऐसे ही एक बार मिक्सी को घुमा लीजिए बिना पानी डाले। उसके बाद ये देखिए कुछ इस तरह की दिखेगी। अब इसमें आपको जितना पानी चाहिए उतना पानी इसमें ऐड कर दीजिए और चटनी बनकर तैयार है। ये देखिए, देखिए कितनी लाजवाब और बहुत ही टेस्टी चटनी है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। सच में इस idli के साथ इस चटनी का फ्लेवर बहुत ही गजब का लगता है। अब उसी पैन में मैं चार पाँच चम्मच तेल और डाल रही हूँ फिर से, और आधा चम्मच इसमें मैं डाल दूँगी राई।
राई को हम थोड़ा सा तड़कने देंगे। South Indian recipes हो कोई सी भी तो राई का तड़का तो बहुत ही ज़रूरी है। इसमें डाल देंगे हम थोड़े से करी लीव्स और इनको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं लो मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए कितना बढ़िया गजब का टेस्टी सा तड़का बनकर तैयार हो चुका है। इसको रख देंगे एक साइड में। थोड़ा सा तड़का मैं डाल रही हूँ, हमने जो चटनी बनाई है ना उसमें इस तड़के को डाल दीजिए तो इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब हमें देखना है कि हमारी सूजी कैसी है जिसे हमने छोड़ दिया था। ये देखिए 10 मिनट बाद मैं देख रही हूँ इसको, ये सूजी बहुत अच्छे से फूल गई है और ज़्यादा थिक हो गई है। अब और भी देखिए कितना गाढ़ा हो गया ना ये बैटर। तो अब इसे फिर से हमें थोड़ा सा पतला करना है, तो ये आधा कप पानी इसमें मैं और डालूंगी थोड़ा थोड़ा करके, ताकि कहीं ज़्यादा ना हो जाए, क्योंकि ये बैटर हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं चाहिए। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ। देखिए मैंने कुल मिला के आधा कप पानी और डाला है, यानी टोटल अगर रेशो देखा जाए तो दो कप रवा, एक कप दही और एक कप पानी, ये टोटल इसका रेशो है। कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए। अब इसको और बढ़िया से हेल्दी बनाने के लिए मैं यहाँ पे कुछ और चीज़ें ले रही हूँ। आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज, आधा कप लाल वाली शिमला मिर्ची, आधा कप पीली, आधा कप हरी शिमला मिर्ची और चार बारीक कटी हुई हरी मिर्चें। आप इनकी जगह कोई और वेजिटेबल भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे मटर डाल दीजिए इसमें, पनीर डाल दीजिए, गोभी डाल दीजिए, जो बच्चों को पसंद हो वो डाल दीजिए। इससे ये जो हमारी idli है ना, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हो जाएगी और कलरफुल भी हो जाएगी, जिससे क्या होगा, idli हमारी देखने में बहुत ही सुंदर लगेगी। देखिए अभी से कितनी अच्छी लग रही है ना, इतनी सारी कलरफुल मैंने इसमें शिमला मिर्चें डाल दी हैं। इससे एक तो टेस्ट भी अच्छा हो गया और ये देखने में सुंदर भी लग रही है। देखिए अब कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, अगर ऐसी नहीं है तो थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए, अगर थोड़ी पतली है तो थोड़ा सा रवा और मिला दीजिए। चलिए बैटर बनकर तैयार हो चुका है। इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया, जिससे इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और अब इसमें डालेंगे हम लास्ट में एक चम्मच मैं इनो डाल रही हूँ। इससे हमारी idli एकदम फ्लफ़ी फ्लफ़ी सॉफ्ट स्पॉन्जी बनेगी, क्योंकि इसमें हम खमीर नहीं उठाते ना। इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी इसको एक्टिवेट करने के लिए। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप यहाँ पे तीन चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा जो घर में होता है वो डाल सकते हैं इसमें। अब इसे हम मिक्स कर देंगे। उसके पहले हम डालेंगे इसमें जो हमने तड़का बना के रखा था, करी लीव्स और राई वाला, याद है ना अभी थोड़ी देर पहले बनाया था, बस वो इसमें दो चम्मच डाल दीजिए, या आपके हिसाब से आप जितना भी चाहें डाल सकते हैं। इससे हमारी idli में वो टेस्ट आ जाएगा बढ़िया राई और करी लीव्स का। अच्छे से इसको मिक्स कर दीजिए। देखिए अब कंसिस्टेंसी फाइनल आप देख लीजिए, बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, इससे ज़्यादा पतला ये नहीं होना चाहिए। तो चलिए इसको स्टीम करने की तैयारी कर लेते हैं। ये मैंने हमारी कढ़ाई ली है स्टीम करने वाली, ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ की है, बहुत ही बढ़िया स्टीमर है ये। इसमें ये जो प्लेट है, idli मोल्ड है, इसको मैं ग्रीस कर लूँगी अच्छे से ताकि idli अच्छे से निकल जाए। आपके पास जो भी घर में हो, और अगर idli मेकर नहीं है तो आप कटोरियाँ भी ले सकते हैं छोटी-छोटी, उनको ग्रीस करके और किसी भगोने में पानी भर के और उसके ऊपर रख दीजिए। तो ये idli मोल्ड को मैं भर रही हूँ हमारे बहुत ही बढ़िया बढ़िया सुपर टेस्टी फ्लफ़ी बैटर से।
अब ये जाएगी हमारे स्टीमर में स्टीम होने के लिए। तो ये लीजिए, ये जा रहा है स्टीमर में। मैं आपको एक अभी आगे बहुत अच्छी सी एक टिप देने वाली हूँ जिससे आपकी idli बहुत सुंदर सुंदर दिखने वाली है। अब इसको हम ढक्कन लगा के लगभग पंद्रह मिनट के लिए स्टीम करेंगे। तो देखिए, वो जो टिप है ना, वो ये है कि आप अपने idli मेकर के अंदर इस शिमला मिर्च को जो आपने डाली है, इसको इस तरह से नीचे अरेंज कर दीजिए। उसके बाद इसके ऊपर हम बैटर डालेंगे। शिमला मिर्च को ऐसे उल्टा करके रखिए, स्मूथ साइड नीचे की तरफ। ये देखिए, अब उसके ऊपर हम डाल देंगे ये बैटर। इससे क्या होगा, जब स्टीम होगी ना ये idli, तब हम इसको उल्टा करेंगे तो ये ऊपर से बहुत ही सुंदर दिखेगी। तो ये मैंने इस तरह से भी तैयार कर ली है। तो चलिए idli देख लेते हैं हमारी किस कंडीशन में। ये देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है स्टीम होती हुई idli. अभी पकी नहीं है अच्छे से, थोड़ी देर बाद मैं फिर देखती हूँ। लगभग तेरह चौदह मिनट हो चुके हैं। ये देखिए स्टीम हो गई है, idli फूल गई है बहुत ही बढ़िया से, फ्लफ़ी फ्लफ़ी। इसको चेक कर लीजिए टूथपिक डाल के इसके अंदर, अगर ये क्लियर बाहर आती है तो इसका मतलब स्टीम हो गई है idli. लग रही है ना कितनी सुंदर सुंदर फ्लफ़ी फ्लफ़ी। तो इसको अच्छे से पहले हम ठंडा होने देंगे, पाँच सात मिनट छोड़ दीजिए इसको ताकि आसानी से बाहर निकल आएगी। ये देखिए ठंडा कर लिया है मैंने इसको। अब मैं इसको चम्मच या किसी भी नाइफ से निकाल सकती हूँ बाहर, बहुत ही आसानी से ये बाहर निकल आएगी। ये देखिए कितनी सुंदर idli बनकर तैयार हुई है और ये बच्चों को बहुत ही अट्रैक्ट करेंगी। सुबह सुबह जल्दबाजी के टाइम में भी आप इस idli को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ये देखिए मैंने सारी idli idli मोल में से निकाल ली है और ये वो वाली idli है जिनको मैंने नीचे पहले कैप्सिकम को लगाया था और उसके बाद ये देखिए इनको उल्टा कर रहे हैं तो ये कितनी खूबसूरत लग रही है, है ना, बहुत ही खूबसूरत लग रही है ना। अब यहाँ सांभर की कोई ज़रूरत नहीं है, चना दाल चटनी, कोकोनट चटनी या हरी चटनी किसी के साथ भी इसको सर्व कीजिए। अब आपको मैं दिखाती हूँ मेरी idli कितनी खूबसूरत फ्लफ़ी है, डिलीशियस है और सुंदर तो है ही सही, मैं कई बार बोल चुकी हूँ। देखिए कितनी सॉफ्ट और एकदम फूली फूली idli बनकर तैयार हुई है। ना हमने कोई खमीर उठाया है, ना दाल चावल पीसे हैं, इंस्टेंट idli बनकर तैयार हो गई है। और ये वो वाली idli है जिसे मैंने छोटे वाले idli मेकर में रखा था। ये देखिए नीचे शिमला मिर्ची सजा करके, तो इसको निकालेंगे ना तो इतनी सुंदर लगती है। तो फ्रेंड्स आप भी बना सकते हैं सुबह के ब्रेकफास्ट में ये हेल्दी डिलीशियस रवा idli. और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं अच्छी अच्छी रील्स और वीडियोज़ और फोटोज़ के लिए। बाय।